जी हाँ, subsidy की रिक्वायरमेंट ही नहीं आने वाली है। और जो सब्सिडाइज्ड रेट है और subsidy भी यदि तीन चार पैनल भी है, दो पैनल भी है, तो वो एट परसेंट। नमस्कार, मैं हूं Purushotam Pandey, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज के इस वीडियो में आपके द्वारा पूछे गए यानी कमेंट सेक्शन में जो आपके Queries थे उसको लेकर ये पूरा वीडियो होने वाला है। तो चलिए वीडियो को पहले से ही लाइक कर दीजिए, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आरंभ करते हैं। और वीडियो आरंभ करने से पहले आप सभी को छठ महापर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। आप जहां पे भी ये पर्व मना रहे हैं, आपके घर में सुख शांति समृद्धि आए, ऐसी हमारी कामना है। तो चलिए इसी के साथ वीडियो को स्टार्ट करते हैं और पहला सवाल लेते हैं। जी हाँ, मैंने पांच सवाल पिक किया है अपने कमेंट सेक्शन से, और जो लोग चाहते हैं ना कि आप उनके सवाल इस तरह के वीडियो में आए तो वो अपनी क्वेरी को ना हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें, तो ऐसा होगा कि नेक्स्ट टाइम पे आपका भी सवाल लिया जाएगा। तो चलिए पहले सवाल पे आते हैं, और ये जो पहला सवाल है ना क्या है वो पूरे डिटेल में आपको बताता हूँ। तो देखिए, जो पहला सवाल है ना, जब आप उन्नीस रुपये रेट बता रहे हैं तो एक किलोवाट का थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ क्यों बता रहे हैं? तो भाई मेरे, जो मैं उन्नीस रुपये रेट बता रहा हूँ ना सोलर पैनल का, वो सोलर पैनल का ओनली रेट है। और सिर्फ सोलर पैनल लेकर आप पूरे सोलर पैनल सिस्टम नहीं बना सकते। सोलर पैनल सिस्टम बनाने के लिए आपको सोलर पैनल चाहिए होगा, इन्वर्टर चाहिए होगा, उसके एसेसरीज चाहिए होगा। तो यदि ऑल टुगेदर आप प्राइस को कंबाइन करेंगे तो वो प्राइस मैंने आपको वहाँ पे थर्टी फाइव थाउजेंड बताया है। तो हो सकता है कि मैं उस समय पे आपको पूरे डिटेल में नहीं बता पाया, शॉर्ट में आपको थर्टी फाइव थाउजेंड बता, बता दिया। तो आप इस प्राइस को लेके तभी वहाँ पे पूछ रहे हैं। तो अभी कंफ्यूजन क्लियर हो जाना चाहिए। राकेश कुमार जी ने ये पूछा है, तो राकेश कुमार जी, ये जो प्राइस था ना उन्नीस रुपये पर वाट, जो कि आप देखेंगे कि पिछले चार पाँच महीने में दो हज़ार तेईस में ही इस सोलर पैनल का रेट फ्लक्चुएट हुआ है और नीचे ही आया है। तो उसका नतीजा है कि जो थर्टी फाइव रुपीज़ पर वाट का कॉस्ट था मोनो हाफ कट सेल का, वो अभी उन्नीस रुपये के तक आ पहुंचा है। तो वो आपका सोलर पैनल का रेट बेशक आपको उन्नीस हज़ार रुपये पर किलोवाट आएगा, लेकिन वो एक किलोवाट का सोलर पैनल सिस्टम जिसमें कि इन्वर्टर भी होगा, बी ओ एस मटेरियल भी होगा, यानी सोलर पैनल का पूरा एसेसरीज होगा, उसका कॉस्ट आपको थर्टी फाइव थाउजेंड आने वाला है। तो आपको I hope ये जो आपके मन में सवाल था वो क्लियर हो गया होगा, और यदि वीडियो में नहीं बताया तो अभी क्लियर कर दिया। तो चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, और ये विकेश पंचाल जी ने पूछा है। विकेश पंचाल जी बराबर इस सवाल पूछते रहते हैं, तो उनका एक और सवाल है कि subsidy यह हिंदुस्तान का हवा का गुब्बारा है जो दिखता अच्छा है, ऐसे ही चलता है, और हमारे देश में भाई मेरा भारत महान, तो ठीक है। हाँ, ये कहने का मतलब मैं समझ गया कि क्या है। मेरे एक से सौ किलो वाट के वीडियो जो था उसमें इन्होंने कमेंट किया है। तो देखिए नॉर्मली मैंने जो रेट बताया ना, तो उसमें तो subsidy की रिक्वायरमेंट ही नहीं आने वाली है आपको। जी हाँ, subsidy की रिक्वायरमेंट ही नहीं आने वाली है। और जो सब्सिडाइज्ड रेट है और subsidy वाला रेट है ना, वो जब आप लेने जाएंगे तो आपको क्या कहेंगे कि पचास, पचपन रुपये, पचपन रुपये पर वाट से स्टार्ट होगा, साठ सत्तर हज़ार रुपये तक भी चला जाता है। और ऑन ग्रिड की बात करें, और ये कुछ इम्पैनल्ड वैनल वेंडर हैं, कंपनी है, वही बताती है। तो देखिए उनका मोनोपोली है और उसमें जाना भी नहीं है अपने को। अपने को जब सोलर पैनल का रेट इतना कम मिल रहा है, इतना सस्ता में मिल रहा है, तो हम तो डायरेक्ट ही प्रोक्योर करेंगे और लगाएंगे। जो तरीका मैंने बताया है उस तरीके से आप जाइए, आपको subsidy से भी सस्ता आने वाला है। तो ये बात बहुत सच है, मैं एग्री करता हूँ। जो subsidy का हवा है ना, वो कुछ समय के लिए दिया जाता है और उसके बाद तो इसकी हवा हवाई हो जाती है। बिल्कुल सही है। और उसमें लगाने, subsidy वाला लगाने में ना फ़ायदा कम और नुकसान ज़्यादा होता है, तो ये बात बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। Solar panel micro inverter series जो लॉन्च हुआ है उस पर हमारे जो ये हैं के जेड सेवन एस ने पूछा है, डीसी लॉस थ्री फोर परसेंट से ज़्यादा नहीं होगा, कुछ मीटर तक दूर ही लगाते हैं लोग पैनल्स, कोई सौ मीटर दूर लगाया हो इन्वर्टर, ऐसा नहीं देखा है। बिल्कुल नहीं देखा है। लेकिन आप यदि थ्री फोर परसेंट की भी बात करें, वो हर महीने का काउंट करे, हर साल का काउंट करे, तो वही थ्री फोर परसेंट ना बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो यदि देखिए नॉर्मली क्या है, आप डीसी देखिए, डीसी क्या है कि एक डायरेक्ट करंट है और इसमें कोई फ्लक्चुएशन नहीं होने के वजह से ना लॉसेस ज़्यादा होते हैं। तो इसमें इसके वायर भी आप देखेंगे कि अलग तरह का ही आता है। तो सपोज यदि उस कंसर्न से आप वाकिफ़ हैं, आपको लगता है कि थ्री फोर परसेंट भी आपके लिए मायने है, तो आप क्यों नहीं माइक्रो इन्वर्टर लगाएंगे? मेरा कहने का ये मतलब था। और इनफेज ने जब इस तरह का सीरीज़ लॉन्च किया, सपोज मान लीजिए आपका एक किलो वाट का सोलर पैनल सिस्टम है और सारे सोलर पैनल के साथ माइक्रो इन्वर्टर आपने इनबिल्ट कर दिया, तो आपका थ्री फोर परसेंट भी यदि तीन चार पैनल भी है, दो पैनल भी है, तो वो एट परसेंट हो जाता है। और उस हिसाब से देखें तो आपका जो एनर्जी का रिडक्शन का है ना रेट, डिग्रेडेशन का बात है, वो भी बहुत कम हो जाता है। तो माइक्रो इन्वर्टर के एडवांटेज बहुत ज़्यादा हैं। डिसएडवांटेज आप जो बोल रहे हो कि सौ मीटर नहीं, कई जगहों पे बड़े बड़े प्लांट होते हैं, स्ट्रिंग कई सारी डालनी पड़ती है और दस मीटर बीस मीटर तो ऐसे ही जाता है। तो आप ऐसा मत मत बोलिए कि आ, ज़्यादा दूर नहीं होता है इन्वर्टर, इन्वर्टर होता है दूर, और उस केस में आप देखेंगे कि लॉसेस भी बहुत ज़्यादा हैं। और कई सारे ऐसे डेटाज हैं और उसमें आप क्लियरली देखेंगे, जो मैंने देखा है, इसके डेटा को देखा है, उसमें बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट हुआ है, एफिशिएंसी में इम्प्रूवमेंट हुआ है, ज़्यादा से ज़्यादा एनर्जी आपको मिला है माइक्रो इन्वर्टर से। तो देखिए ऑप्शन यदि है, और इवन कि एक ऐसा एडवांटेज है लाइक कि आप हर सोलर पैनल का इंडिविजुअल मॉनिटरिंग कर सकते हैं, ये कोई स्ट्रिंग इन्वर्टर नहीं देता है। जी हाँ, के जेड सेवन एस भाई, तो उसमें आपको एडवांटेज यही है कि ज़्यादा electricity मिलता है और जो लॉसेज है उसको भी ओवरकम करता है। तो इसीलिए माइक्रो इन्वर्टर का एडवांटेज बहुत ज़्यादा है, लॉसेस बहुत कम है। अब नेक्स्ट सवाल पे पूछा है डेहरी ऑन सोन, जी हाँ, डेहरी ऑन सोन जी ने पूछा है, सर N-Type वाले सोलर पैनल क्या रेट हैं और ये लगाना लगवा सकते हैं क्या?
और नेक्स्ट सवाल आते हैं।
बिल्कुल लगवा सकते हैं, लेकिन देखिए जब इस तरह की टेक्नोलॉजी आती है ना, जैसे N-Type, टॉपकॉन, इस सब तरह की टेक्नोलॉजी आपने एक्सपो में ज़रूर सुना होगा, लेकिन कंपनी जो टॉप टेक्नोलॉजी बताती है उसको मार्केट तक आने में ना काफ़ी समय लग जाता है। कई कंपनी ने बोला है कि थ्री मंथ्स में आ जाएंगे, तो अभी देखिए अक्टूबर के महीने में हुआ था एक्सपो, और उससे यदि थ्री मंथ्स का हम टारगेट लेके चलें तो लगभग ये दिसंबर या जनवरी में आ जाएगा, इवन मानिए कि मार्च तक भी आ जाएगा। तो आप मार्च तक वेट कर लीजिए कि आपका N-Type या टॉपकॉन टेक्नोलॉजी बड़े बड़े ब्रांड में, मैं छोटे मोटे की बात नहीं कर रहा हूँ, बड़े बड़े ब्रांड में लाइक अडानी में, वारी में, विक्रम सोलर में आया है या नहीं आया, इवन कि जैक्सन में भी, जहाँ पे मैं जाके पूरी मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस भी देखा हूँ। तो इन सब कंपनी के पास यदि है Available टेक्नोलॉजी है और आ गया है मार्केट में सबके लिए, तो आप बिल्कुल ले सकते हैं, क्या दिक्कत है जब एफिशिएंसी बढ़ गया। और देखिए ज़्यादा फ़र्क नहीं है, अभी भी आप देखें मोनो हाफ कट सेल में जो आपको एफिशिएंसी लगभग 21% के आसपास मिल रहा है, और उसमें जो एफिशिएंसी 2% का बढ़ रहा है, लाइक कि 22.89% तक मैंने लास्ट देखा था, जो सबसे हायर एफिशिएंसी का सोलर पैनल है। और एफिशिएंसी का एक फंडा मैं आपको बता देता हूँ कि क्या होता है। एफिशिएंसी ये होता है कि एक सोलर पैनल है, उस पर जो पूरी लाइट आती है, सनलाइट आती है ना, तो उसका, उस पूरे सनलाइट का वो कितना परसेंट यूज करके electricity बनाता है। तो सपोज को, सपोज कोई 540 वाट का सोलर पैनल है, तो वो क्या कर रहा है कि पूरी जो सनलाइट आ रही है सिर्फ 21% यूज कर रहा है और 540 वाट का एनर्जी बना रहा है। तो इफ़िशियंसी का यही मतलब है, आपका इफ़िशियंसी का कभी ये मतलब नहीं है। और ये मिसकंसेप्शन भी है कि सपोज कोई 540 वाट का पैनल है और उसका 21% का एफिशिएंसी है, तो 540 का 21% नहीं है भाई, जो जो धूप आ रही है, जो सनलाइट आ रही है ना, उसका वो कितना परसेंट यूज करके इलेक्ट्रिसिटी बना रहा है। अभी आप देखिए ये पौधा है और ये पौधे का भी स्टडी है कि सपोज इस पे हंड्रेड परसेंट धूप आ रही है, लाइट आ रही है, सनलाइट आ रही है, तो इसका कितना यूज करके ये अपने खाना बनाते हैं। तो आपको बताना चाहूँगा कि ये सिर्फ सिक्स परसेंट सनलाइट को यूज करके अपनी ज़रूरतें पूरा करते हैं, यानी अपनी जो फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया है वो करते हैं। तो देखिए इस हिसाब से देखें तो सोलर पैनल लगभग 21% तक आ गया, 23% तक आने वाले टाइम में आ जाएगा, आने वाले छः महीने में। तो इफ़िशियंसी बहुत अच्छी है अभी के समय में देखें, और आने वाले समय में ये इम्प्रूव होगा और ये लगभग फिफ्टी परसेंट पे तो आप देखेंगे दस सालों में तो जाएगा ही, जिस हिसाब से इवोल्यूशन चल रहा है। अब चलिए नेक्स्ट और लास्ट सवाल पे आते हैं जो पूछा है पांडे सर्वेश जी ने, at the rate Pandey Sarvesh ji nine one zero two ने पूछा है, और लाइव देख लो इनफेज का माइक्रो इन्वर्टर, यानी अभी जो मैंने वीडियो डाला है उस पर पूछा है। तो 10 एचपी का मोटर चक्की पे बैटरी या इन्वर्टर का क्या बैकअप होगा, कितनी बैटरी की ज़रूरत होगी। तो सबसे पहले जो आपने माइक्रो इन्वर्टर पे ये सवाल पूछा है ना, तो जो अभी माइक्रो इन्वर्टर Available है वो इन्वर्टर सिर्फ और सिर्फ ऑन ग्रिड इन्वर्टर Available है, तो ऑफ ग्रिड में अभी ये Available नहीं है। और जब ऑफ ग्रिड में नहीं है तो अभी हम इसके बारे में डिटेल में आपको बता भी नहीं पाएंगे। और आने वाले समय में यदि इस तरह की कोई टेक्नोलॉजी आ जाती है तो तब आपको इन्फॉर्म कर देंगे। सेकेंड चीज़, यदि आप 10 एचपी के मोटर के साथ आप ऑफ ग्रिड सिस्टम लगाना चाहते हैं तो बिल्कुल लगा सकते हैं, लेकिन उसमें क्या करना होगा आपको कि आ, आपको 10 एचपी के साथ पूरा ही सोलर पैनल सिस्टम डिज़ाइन करना पड़ेगा, तो वो आप डिज़ाइन करके कर सकते हैं। तो इसमें बेस्ट ये हो सकता है कि आपने 10 एचपी का सोलर पैनल सिस्टम के साथ, यानी आपका जो मोटर है और आटा चक्की है, ऑफ ग्रिड इन्वर्टर के साथ जाना पड़ेगा अभी, और उसमें देखना पड़ेगा कि कितने समय का बैकअप आपको चाहिए। तो जब वो आप समय बता देंगे तो उसके हिसाब से बैटरी बैंक डिज़ाइन हो जाएगा आपके मोटर के हिसाब से, और आपको आपके समय के हिसाब से बैकअप भी मिलेगा और दिन में भी इलेक्ट्रिसिटी मिलती रहेगी ताकि आपका मोटर चलता रहे। तो ये एक सब्जेक्ट टू डिज़ाइनिंग है जिसमें आप इसको प्यूरिफाई कर सकते हैं। कैसा लगा ये कमेंट में पूछे गए आपके सवाल और मेरे जवाब, कमेंट करके ज़रूर बताएं। और आप चाहते हैं इस तरह का सवाल आपका भी हो जो कि इस वीडियो में आए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछें अपने सवाल। तो चलिए, कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें, चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें इसी तरह का हेल्पफुल कंटेंट को देखते रहने के लिए। चैनल पे बार-बार आने के लिए आपका बहुत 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 धन्यवाद। जय हिंद।